सोनम कपूर की बात कीज़े दोस्तों तो अक्सर सोशल मीडिया पे उनके बयान जो है चर्चाओं का विशे बने रहते हैं सोनम कपूर जो की पापा अनिल कपूर की लाडली परी है और ऐसे में सोनम कपूर इस वक्त लंडन में है लंडन में जिस तरीके के circumstances से वो जूज रही है उसके बारे में उन्होंने वो इस बाते शेयर करें और लोगों ने हिंदुस्तानियों ने जम के लतार दिया और बोल दी एक बड़ी बात कि भाईया सोनम अगर इतना ही सही है न तो भारत वापस मताओ और वहीं लंडन में जा मिस्टर आउजा के साथ शादी करके जो है अपने नाम को extend तो करी लिया साथिजाद अपनी place को भी extend कर लिया सोनम कपूर मुंबई में नहीं है इस वक्त वो लंडन में अपने अराम से घर में बैठी हुई है और उन्होंने एक recently इंटर्व्यू दिया जिसमें उन्होंने कह कि मैं अपनी जिन्दगी को enjoy कर रही हूँ और लंडन में मेरी जिन्दगी है एकदम सामान में है और मैं यहाँ पर बहुत जड़ा free महसूस करती हूँ सुनम कपूर यह भी कहती है दोस्तों की एक सकेना मैं बताता हूँ exact lines क्या है सुनम कपूर कह रही है कि मैं आजादी को enjoy कर रही हूँ लंडन में और मैं अपना खुद का खाना पकाती हूँ खुद घर साफ करती हूँ लेकिन दोस्तों जैसी उनका यह interview आया वैसे ही social media पे लोगों ने उनको जो बुरी तरीके से लटाड़ा कि मैडम एक काम गरो ना इंडिया वापस ही मताओ हूँ लंडन में ब दूसे थे बोलने की आजादी है तो कुछ भी बोल दोगी तो बॉलिवुड के विभीषण कहते हैं दोस्तों घर का बेदी लंका धायवाला ही सहाब है यहां पर दोस्तों एक और यूजर लिखते हैं कि भारत में कोई आजादी नहीं सफाई करने वाले और बावर्ची सोनम कपूर एक यूजर यह लिखते हैं कि मैं एक पिटिशन की शुरुआत कर रहा हूं जो जबर्दस्ती घर में मदद करने वालों को आपकी आजादी चीनने से रोकेगी हैश्टाग सोनम कपूर you are so dumb you are not sonam kapoor you are so dumb kapoor oops so लोग जो हैं दोस्तों sonam kapoor को इस तरीका से back to back ट्रोल कर रहे हैं ऐसे मैं आपका क्या reaction है मुझे ज़रू बताएं बने रहें चैनल के साथ देखते रहें फीफा फूल्स सोनम कपूर के इस statement को आप किस तरीके से देखते हैं ज़रू बताना